हेलो गाइस, कैसे हो? और गाइस मैं एक्टिव नहीं थी, मैं वीडियो ठीक से बना नहीं पा रही थी क्योंकि मैंने अपने बेटे का ट्यूशन ना कहीं और लगाया है, तो डेली उसको ट्यूशन छोड़ के आना, लेके आना, इसीलिए थोड़ा सा मैं बिज़ी चल रही थी क्योंकि वो टेंथ में है, तो उसका मैथ का ट्यूशन कहीं और लगाया है मैंने, तो थोड़ा सा मेरे घर से दूर है, किसी और सोसाइटी में उसको जाना पड़ता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा टाइम नहीं दे पा रही थी अपनी वीडियो बनाने के लिए। और मेरे पास काफ़ी लोगों के मैसेज आ रहे थे तो मैं उनका रिप्लाई दे रही थी। और कुछ मेरे सब्सक्राइबर हैं बेचारे बहुत डिस्टर्ब हो रखे हैं, तो उनमें से किसी एक का आज मैं आपको मैसेज पढ़ के सुनाऊंगी और मैं शायद अपनी वीडियो में भी उसका लिंक दूंगी। तो वो बहुत परेशान है, उन्होंने मेरे को क्या लिख के भेजा है तो मैं आपको बताती हूँ। तो गाइज़ मैं पढ़ के सुनाती हूँ आपको। उन्होंने लिखा है कि Clay से रिलेटेड है गाइज, तो उन्होंने लिखा है कि प्लीज़ दी आप ये सब बंद करा दो, मैं इन लोगों की वीडियो देख कर खाने लगी हूँ और मेरी रीढ़ की हड्डी, बाबा यार ये तो बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है इनकी, रीढ़ की हड्डी में प्रोटीन और कैल्शियम की कमी आ गई है और मुझे स्लिप डिस्क हो गया है, मेरा मरने का दिल कर रहा है। डॉक्टर कह रहे हैं कि स्लेटी Slate pencil, मतलब स्लेटी लिखा उन्होंने, स्लेटी पेंसिल खाने की वजह से रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हो गई है, ऑपरेशन होगा और ऑपरेशन के बाद मैं कभी नॉर्मल नहीं हो पाऊँगी। तो ये एक मैसेज मेरे पास आया है और मुझे ये मैसेज पढ़ के बहुत दुख लगा, बहुत ही ज़्यादा, मतलब मेरा मन जो है सैड हो गया, बहुत मन में मतलब अच्छा नहीं लगा किसी का ये मैसेज पढ़ के। तो मैं उनको ठीक से रिप्लाई भी नहीं दे पाई। मैंने सोचा मैं वीडियो बनाऊंगी तो मेरे को टाइम नहीं मिल रहा था, अपने बेटे का थोड़ा सा ट्यूशन के लिए थोड़ा सा मैं बिज़ी थी कि कहाँ लगाना क्या है। तो फाइनली मुझे एक ट्यूशन मिल गया तो मैंने वहाँ लगाया, इसलिए मैं उनका रिप्लाई नहीं दे पाई। तो गाइज़ अब आप बताओ कितने लोग, मैं अगर वीडियो बनाती हूँ ना तो मेरे को ना डिस्टर्ब करने के लिए आते हैं, बोलते हैं वो खा रही है तो खाने दो, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, तुम्हें खाने का मन कर रहा तो तुम भी खा लो, तुम ये दिखा दिखा के क्या दिखाना चाहती हो, मतलब मेरे को ना इतनी बकवास करते हैं। फिर भी मैं इग्नोर करती चली गई, मैंने कहा चलो चलो, फिर भी मैंने ना काफ़ी लोगों के मैसेज इग्नोर किए। तो गाइज़ ये बताओ, जो मुझे इस तरह के मैसेज देते थे ना, मैं उन क्रंचर्स से और उन क्रंचर्स के सपोर्टर से ये पूछना चाहती हूँ, अब ये बताओ जो कभी सामने नहीं आते इस तरह के लोग, जब इनके साथ आ, कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है तभी ये लोग सामने आते हैं।
और हम इस तरह की वीडियो बना रहे हैं तब इनकी हिम्मत हुई है कि चलो हम भी अपनी बात रख दे। अगर हम इस तरह की वीडियो ना बनाएं, इनके अपोजिट में वीडियो ना बनाएं, तो हो सकता है ये लोग बेचारे किसको मैसेज दें, ये बताओ। अपने घर में ये बता नहीं सकते क्योंकि चोरी से खाना सीख रहे हैं ये लोग, हैं। अब देखो उसको Slate pencil खाने से कितनी प्रॉब्लम हो गई है, उनकी रीढ़ की हड्डी में कितनी प्रॉब्लम होगी, और सारी बो-, अपनी बॉडी में कैल्शियम और आयरन ये सब, ब्लड की कमी ये सब हो जाएगा तो शरीर में जान ही क्या बची है, ये बताओ। लेडीज़ को तो कैल्शियम बहुत ज़्यादा चाहिए होता है भाई, और कहाँ बनता है इतना कैल्शियम और ये सब आयरन कहाँ बनता है, कहाँ मतलब इतना कितना सारा खाते हैं जब जाके थोड़ा बहुत ब्लड बनता है हमारा, है। इसीलिए हम इन लोगों की वीडियो बंद कराने के चक्कर में लगे हुए हैं कि भाई इनकी वीडियो बंद हो जाए, फालतू का गलत कंटेंट पे ये लोग काम कर रहे हैं, इनको पैसे मिल रहे हैं, जो इसने खाया इसको क्या मिला, बीमारी मिली ना, तुम्हें तो पैसे मिल रहे हैं, तुम तो बीमार भी हो जाओगे तो उसी पैसों से इलाज करा लोगे। अब ये किसके पैसों से इलाज कराएगी? मेरी वीडियो मैं सब क्रंचेस के लिए बना रही हूँ, शर्म नहीं आती? बिग बाइट बिग बाइट, दस Slate pencil एक साथ लोगी और मुंह में भर के बोलोगी बिग बाइट बिग बाइट। तुमने खाना सिखाया ना तुम लोगों ने? एक एक पैकेट Slate pencil का पूरा एक सेकंड में खत्म कर देती हैं ये आ, सारी लेडीजें, मिट्टी खाने वाले औरतें। बिग बाइट मटकी ले लेके बैठ रही हैं। यूट्यूब से इनके चैनल की कंप्लेंट करते हैं, फिर ये दस खोल खोल के बैठ जाते हैं। दस बेशर्मी करी हुई इन लोगों ने, बेशर्म औरतें हैं सारी। इनको बिल्कुल सपोर्ट मत करो, इनके बिल्कुल फैमिली फैमिली चैनल को बिल्कुल सपोर्ट मत करो। आप ये मैसेज पढ़ो, कितना दुख होता है बताओ। और ऐसे कितने हजार गर्ल्स हैं, लेडीज हैं जो खाना सीख रहे हैं। आप लोग हमें गलत ठहराते हो, हम तो अच्छा काम कर रहे हैं, भगवान की नजरों में एक नेक काम कर रहे हैं। हम मिट्टी नहीं खाते, लेकिन जो मिट्टी खा रहे हैं उनके लिए वीडियो जरूर बना रहे हैं, किसी लेडीज के बच्चों का घर खराब ना हो। अब समझ में आई किस तरह के मैसेज आते हैं हमारे पास। अब ये बेचारी बीमार पड़ी है, अब पछता रही है ना, ये पछता रही है ना, इसको दुख हो रहा है ना कि मैंने इनकी वीडियो देख के क्यों खाना सीखा। अब बताओ, और पता नहीं कितनी है और कितनी तो खा रही है, अभी बीमार नहीं पड़ी है, जब बीमार होंगी तब आएंगी वो। और अंजलि ने तो इतनी गंदगी मचा रखी है ना, इतनी गंदगी मचा रखी है ना, मैं तो इसका फैमिली चैनल देखने के लिए भी पसंद नहीं करती हूँ इसका। इतना गुस्सा आता है मुझे इसकी वीडियो देख के। इसके इतने चैनल बना डाले इसने खुंदक में, क्या करेगी ये इतने पैसे का बताओ। इसको देख देख के सबने दो तीन चैनल ओपन करे हैं, हर चैनल में मिट्टी खा रही है, धो रही है, सुखा रही है, मिट्टी खा रही है, धो रही है, सुखा रही है, कोई काम नहीं है इसके पास।
बस मिट्टी खाने की वीडियो में मेहनती है या और किसी चीज में मेहनती नहीं है। और इसी की वीडियो देख देख के इसने खाना सीखा है, इसी के चैनल देख देख के इसने खाना सीखा है। मीठा जहर गोल गोल के लोगों को पटाती है, मीठा बोल बोल के सभी घर की लड़कियों को बर्बाद कर दिया इसने। और बोलती है मैं तो किसी को कुछ नहीं बोलती, किसी को कुछ नहीं बोलती है, वो तो बिना बोले इतने सारे चैनल खोल डाल दिए उसने, ये सारे मिट्टी के। अब देख लिया आप लोगों ने, मिट्टी के अलावा उसके लाइफ में कुछ नहीं है। मिट्टी से उसको बहुत ज्यादा अर्निंग होती है, मिट्टी से वो बहुत ज्यादा पैसे कमा रही है, इसीलिए वो फैमिली ब्लॉग और डांस में थोड़ा बहुत डाल देती है कि कल को ये चैनल उड़ गया तो इसमें मैं थोड़ा एक्टिव रहूं, ये दिखाने के लिए। और तुम लोग भी इतना सपोर्ट करते हो, एक मिट्टी खाने वाली लेडीज को सपोर्ट करते हो, हैं? अरे ठीक है, तुम्हें खाने की लत नहीं पड़ी, तुम बीमार नहीं हो रही, तो कितने लोगों के घर खराब हो रहे उनके बारे में तो सोचो यार, कुछ अच्छा काम कर लो अपनी लाइफ में। पैसा तो गरीब के घर में भी है, अमीर के घर में भी है, तो पैसों से तुम गल, गलत काम करोगे? पैसे कमा के अपने बच्चे को बचाने के चक्कर में दस लोगों के बच्चे खराब कर रहे हो, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप लोग। इतनी गंदगी मचा रखी है। फिर बोलोगे मेरे नाम से चैनल चलाने के लिए वीडियो, हमें नहीं चलाना ऐसा चैनल वैनल। हमारे 200 की जगह 100 भी अगर व्यूज आएंगे हमें कोई टेंशन नहीं है। हम अपनी लाइफ में वैसे ही इतने बिजी है, हमारे पास काम है, ठीक है। लेडीज जो है वैसे भी बहुत बिजी रहती है, अगर लेडीज अपने घर के काम अगर देखे तो, अपने बच्चों को देखे तो, फिर भी हमने टाइम निकाल के एक दो वीडियो इसलिए बना लेते हैं। मैंने कहा चलो यार किसी के लिए फाइट हम स्टार्ट करते हैं, हम लड़ते हैं किसी के लिए, हम तो फाइट कर रहे हैं, हमें नहीं चाहिए ऐसे गंदगी के पैसे। मेरे को रात भर नींद नहीं आई। मैंने कहा यार देखो यार कितनी सारी लड़कियां, कितनी सारी लड़कियां हैं। मैं तो हर वीडियो में अच्छा बोलती हूँ कि क्रंच करके थूक दो, जो स्वेलो करने लगे वो कम से कम क्वांटिटी धीरे धीरे कम करना स्टार्ट कर दो। मैं तो हर वीडियो में, लेकिन हमारी वीडियो तो देखना पसंद नहीं है ना लोगों को, तो मिट्टी के साइको बन चुके हैं। और देखो मिट्टी की वीडियो, और जो मिट्टी की वीडियो देखते हैं ना खुश होके देखना, बिना खाए भी वो ना बीमार पड़े तो ये मेरा नाम है, मेरा नाम बदल देना अगर मैं झूठ बोल रही हूँ तो। अपनी आंखें फोड़ रहे हो, एक वीडियो देखते हो, एक वीडियो के चक्कर में दस लोगों की वीडियो देखते हो। और मैंने नायरा के ऊपर कितनी अच्छी वीडियो बनाई, कितनी प्यारी वीडियो बनाई। एक लड़की है, नादान सी है, चलो उसने किसी की वीडियो देख के तो खाना सीखा होगा, हैं? और कितना खा रही है, कितनी बिग बिग बाइट खा रही है वो लड़की, उसके बारे में भी मैंने अच्छा बोला, अच्छी वीडियो बनाई। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, हमारे बच्चे के समान है, बच्चे के समान है। ये अच्छा ही नहीं दिखाई देती आप लोगों को। आप लोग भी गलत लोगों को ज्यादा सपोर्ट करते हैं, गलत लोगों की फैमिली में इन्वॉल्व होते हैं। कोई अच्छा आदमी अगर आपको अच्छी बातें बोले ना, वो चीजें आपको सहन नहीं होती है। कोई बात नहीं, भगवान जी के घर में देर है अंधेर नहीं है। आज मंडे का फास्ट है और अभी मैंने डिनर नहीं किया, अभी मैं बेटे को ट्यूशन से लेके आई हूँ और मैं खाना बना के गई थी तो मैंने कहा चलो अब एक छोटी सी वीडियो बनाऊँगी। तो दो मैसेज और हैं जो मुझे अच्छे नहीं लगे, उनके ऊपर फिर मैं वीडियो बनाऊँगी। गाइज़ आप लोग प्लीज़ अलर्ट रहिए और माइंड को ओपन करके बैठिए कि क्या अच्छा है, क्या गलत है। हर वीडियो मत देखा करो। क्यों देखते हो मिट्टी खाने वाले की वीडियो? कुछ अच्छी चीज़ें भी देख लिया करो यार, जो तुम्हारे फ़ायदे के लिए। सुबह मॉर्निंग वॉक करो, इवनिंग वॉक करो, है, जितनी देर इनकी वीडियो देखते हो इतनी देर में आप एक अपना कॉलोनी का, सोसाइटी का, जहाँ भी आप रहते हो, छत पे रहते हो, नीचे रहते हो, जहाँ भी रहते हो, बैठ के चारों तरफ भी अगर आप घूम लो तो सौ कदम तो तब भी आप घूम सकते हो। क्यों आप लोग मतलब इतने डिस्टर्ब हो रखे? अपनी लाइफ इंजॉय करो, लाइफ को सुंदर बनाओ। इतनी दस दस मिनट इनकी मिट्टी की वीडियो देखते हो, इससे तो अच्छा अपने चेहरे की आ, मसाज ही कर लिया करो यार, अपने चेहरे को ही चमका लो, अपने बालों के लिए कुछ कर लो, अपने नेल्स इम्प्रूव कर लो, अपने घर में कुछ काम कर लो यार। चलो कोई बात नहीं गाइज, ये सब तो मेरे को बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए मुझे नहीं पता, लेकिन जिनके लिए मैंने वीडियो बनाई यार मुझे बहुत दुख हुआ। और बेटा आप टेंशन मत लो, आपने मुझे दीदी बोला है तो आप मेरे से एज में छोटे हो। मैं भगवान जी से प्रार्थना करूंगी कि आपकी तबीयत ठीक हो जाए। आप जो मिट्टी खा के बीमार हुए हैं, भगवान जी आपको ठीक कर दें, जल्दी ठीक कर दें। और बस आप टेंशन मत लो। और आप, मैं जिसको दिल से दुआ देती हूँ ना, वो मेरी बातें ज़रूर भगवान जी सुनते हैं। और आज मेरा फास्ट है, अभी मैंने खाना बिल्कुल भी नहीं खाया, अभी बस मैं वीडियो बना के डिनर करूँगी और उसके बाद मैं वीडियो सेंड करूँगी, ठीक है। तो भगवान जी आपको जल्दी ठीक करेंगे। और आपको अगर लगता है कि हाँ अब दीदी ने मेरे लिए विश मांगी है, मैं ठीक होने लगी, तो मुझे एक मैसेज ज़रूर देना, ज़रूर देना डियर, बिल्कुल देना मुझे। तो मैं आज अभी आपके लिए भगवान जी से प्रार्थना करूंगी और सुबह भी करूंगी कि आपकी जो सेहत ख़राब हो चुकी है उसमें इम्प्रूवमेंट आ जाए। और बस गाइस, मैं जिसको दिल से गाली दे देती हूँ और दिल से मैं अच्छा बोल देती हूँ ना, तो मेरी दोनों बात सच होती है, क्योंकि मैंने आज तक कभी किसी का बुरा नहीं किया और मैं सबकी हेल्प करने की कोशिश करती हूँ, सबको समझाने की कोशिश करती हूँ और मैं किसी से लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं करती हूँ। मैं अपने आप में खुश रहना चाहती हूँ और मैं भगवान जी के टच में रहती हूँ। सुबह शाम सोते जागते बस मेरा यही मन में रहता है। मेरी तबीयत भी ख़राब होती है तब भी मैं पूजा पाठ व्रत करती हूँ। हालांकि मुझे घर से डांट मिलती है कि बहुत वीक हो गई है, बहुत कमज़ोर हो गई है, फिर भी गाइज मैं ज़रूर करती हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। मंडे का फास्ट हो, एकादशी का फास्ट हो, या कोई भी पूजा हो, या पास में मेरे किसी फ्लैट में भी पूजा होती है तो वहाँ पे पूर्णिमा वगैरह की कोई भी पूजा होती है तो मैं घर से कुछ ना कुछ बना के लेके जाना, लोगों के लिए छोटे छोटे गिफ्ट ले जाना, मेहंदी ले जाना, सिंदूर ले जाना, चूड़ी ले जाना, जो मेरा मन है, जो मेरी खुशी होती है मैं ज़रूर करती हूँ। तो बेटा प्लीज़ आप टेंशन मत लो। और मैं सबको बोल रही हूँ, आज एक मैसेज आया है, कल और भी मैसेज आएंगे इस तरह के, और किस किस लोगों के लिए हम ये वीडियो बना रहे हो। और इन क्रंचर्स की तो बैंड बजानी पड़ेगी।
अब वाई पे तो इनकी कंप्लेंट कर रहे हैं वाई से एक चैनल डिलीट होता है, चार खोल लेती है, अब इनके बारे में कुछ बड़ा सोचना पड़ेगा। तो बस एक ये और अपनी लाइफ में अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे, क्या पता इसमें भी हमें सफलता मिल जाए। अब इसके लिए कुछ नया सोचना पड़ेगा। ठीक है गाइस तो आप लोग हैप्पी रहिए, खुश रहिए और भगवान जी आप सबको खुश रखे और अच्छे काम करने वालों के साथ भगवान जी और जो गलत काम करते हैं ना, मूर्ख होते हैं, उनको भगवान जी एक मौका देते हैं, लेकिन वो फिर भी नहीं सुधरते तो इनकी कोई हेल्प करने के लिए तैयार नहीं है। तो गाइस प्लीज़ आप लोग खुश रहिए, हैप्पी रहिए और जिसको जो भी प्रॉब्लम है, मैं अगर आपके मैसेज पढ़ के कुछ अच्छा रिप्लाई दे सकती हूँ तो प्लीज़ मुझे ज़रूर आप इस तरह के कमेंट्स दीजिए, मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट्स आते हैं, चाहे आप नेगेटिव दो या पॉजिटिव दो, मैं दोनों में रिप्लाई देती हूँ। तो बस गाइस, बाय बाय गाइस।